बिहार में संपूर्ण शराबबंदी पर एक बार फिर से बहुत बड़ा सवाल खड़ा हुआ है। सवाल बिहार की राजस्व की प्राप्ति को लेकर के है और बिहार में जब संपूर्ण शराबबंदी कानून है तो फिर शराबों का आगमन बिहार में कहाँ से हो रहा है? सवाल तो बहुत बड़े हैं, जवाब सिस्टम और सरकार को देना है। सिस्टम और सरकार आज जवाब दे या ना दे, लेकिन मुख्य तौर पर बिहार में संपूर्ण शराबबंदी कानून के होते हुए भी अगर शराब बिहार में प्रवेश करता है तो सबसे ज़्यादा ये कहीं ना कहीं दुख की बात है। अगर बिहार को राजस्व की प्राप्ति शराब से नहीं हो रही है और ऐसे में जब जहरीली शराबों के सेवन कर लोग मरते हैं तो बहुत बड़ी दुख की बात ये है। इसे दुख के बात इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि बिहार में अक्सर आप देखते होंगे कि लोगों की मौत संपूर्ण शराबबंदी कानून के होने के बाद में लगातार हो रही है। लगातार लोग मारे जा रहे हैं, लगातार लोगों के मरे जाने के बावजूद भी सरकार ने कहा कि हम तो संपूर्ण शराबबंदी कानून लागू कर चुके हैं, ऐसे में कोई पीकर मरे या मरकर पिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता और ऐसे में मैं इसका भागीदारी नहीं निभाता, ये तमाम बातों को उन्होंने कहा। लेकिन सब साहब आप समझते हैं कि चीज़ें आज कहाँ जा रही हैं। साहब आप जानते हैं कि आज बिहार कहाँ जा रहा है। बिहार को आगे बढ़ाने के लिए जो जो योगदान करना था वो शराब को करना था और जब शराब को आप बंद किए तो बिहार के लोगों को बहुत बड़ा नुकसान हुआ, जिसके कारण आज बिहार के लोग को दुख झेलना पड़ता है, बिहार के लोगों को परेशानियां झेलनी पड़ती है। तो सवाल ये है, सिस्टम के साथ सवाल है, लोगों से बड़ा ये महत्वपूर्ण सवाल है और सवाल जो है शराब पीने वाले लोगों से भी है। अगर सरकार ने संपूर्ण शराबबंदी कानून कर दिया तो आप शराब क्यों पीते हैं? सरकार से सवाल पूछे जाने के बाद में भी अब जो है नींदें कब खुलेंगी और कब राजस्व की प्राप्ति और देश बिहार को आगे और बढ़ाने के लिए एक बेहतर राज्य के तौर पर डेवलप करने के लिए इसे कब ध्यान दिया जाएगा, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमें उम्मीद है कि आपके प्रतिक्रियाएं मिलने जाने के बाद में बिहार के लोगों को एक दिशा निर्देश मिल सकेगी। बढ़ते हैं बड़ी खबर की ओर।